नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। 17 अक्टूबर, कार्तिक मास, बना दुर्लभ शुभ संयोग, बड़ा सोमवार। शिवलिंग पर चढ़ा दे यह एक छोटी सी चीज़, चमक जाएगा भाग्य, गरीबी दूर हो जाएगी। दोस्तों, कार्तिक महीने में सोमवार के दिन भगवान शिव का व्रत और पूजन करने से समस्त मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। मान्यता है कि इस दिन भोलेनाथ की आराधना करने से अपार धन लाभ भी होता है। तो कार्तिक के महीने में जो सोमवार आता है, इस दिन शिव को प्रसन्न करना चाहते हैं, शिव जी की पूजा अवश्य करें, उनकी आराधना अवश्य करें। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा आराधना करने से अपार शक्ति मिलती है और जब कार्तिक के महीने में सोमवार का दिन हो तो शिव जी की पूजा करने से शारीरिक रोग दूर होते हैं, कष्ट दूर होते हैं, पारिवारिक झगड़े समाप्त होते हैं, पैसों का टेंशन से छुटकारा मिलता है और जो कुंवारी कन्याएँ हैं उन्हें शिव जैसा वर भी मिलता है। विवाह में कोई भी अड़चने नहीं आती। तो कार्तिक के महीने में शिव जी की पूजा कैसे करें, आइए जानते हैं विस्तार से। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जब भी आप शिव जी की पूजा करें तो ताज़ा दूध ही इस्तेमाल करें और शिव जी पर भूल कर भी हल्दी ना अर्पित करें। ताज़ा दूध मतलब बिना गर्म किया हुआ दूध। सोमवार के दिन भगवान शिव की आराधना करने से जीवन के सारे कष्ट मिट जाते हैं। वो भी कार्तिक के महीने का जब सोमवार हो तो सोने पर सुहागा। चाहे वो कैसे भी कष्ट हो जीवन के, कैसी भी परेशानी हो, कैसी भी बाधाएं हो, उनसे आप बाहर आ जाते हैं। शिव जी की आराधना करने वालों को कभी भी जीवन में कोई भी ग्रह बाधा परेशान नहीं कर सकती। शिव जी पर तमाम तरीके के चीज़ें, वस्तुएं अर्पित की जाती ताकि आपके जीवन की जो परेशानियां हैं उनसे दूर हो सके। और जब संसार को बचाने के लिए शिव जी ने विष पिया था, तब शिव जी विष पीने के बाद उनके कंठ में असीम जलन पूरे शरीर में हो रहा था। और यहाँ पर समुद्र मंथन की कथा में ये बात आती है, विष्णु पुराण, भागवत पुराण में भी ये वर्णित है। फिर देवताओं ने उन्हें गंगा जल और दूध से यानी कि उन्हें स्नान कराया, तब जाकर उनके जलन जो थी वो विष की जलन शांत हुई, उन्हें दूध पिलाया। इसलिए शिव जी को कार्तिक महीने में सोमवार के दिन आप एक लोटा जल लें, थोड़ा सा कच्चा दूध डाल दें और थोड़ी सी उसमें मिश्री डाल दें, थोड़े से चावल डाल दें, थोड़े से गंगा जल डाल के यह एक लोटा जल आप शिवलिंग पर जाके चढ़ा दें, अर्पित कर दें, तो भोलेनाथ अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं और आपको वरदान देते हैं, यहाँ तक कि आपके सारे कष्टों को दूर करते हैं। तो कार्तिक महीने में सोमवार के दिन आप भगवान शिव के शिवलिंग पर आप यानी कि एक लोटा जल तो चढ़ाएंगे, साथ ही बेलपत्र चढ़ा दें तो संतान प्राप्ति, वैवाहिक जीवन में सुखमय जीवन जीने का मौका मिलता है, हर प्रकार के कष्ट दूर होते हैं, धन लाभ मिलता है, चारों दिशाओं से धन लाभ होता है, अनेक जगहों से धन का लाभ होता है। तो व्यापारी वर्ग के लिए यानी कई जगह से जो परेशानी आती है, जो कुछ भी समस्याएं आती है जीवन में, वो सारी समस्याएं दूर हो जाती है।
तो इस प्रकार से आप ज़रूर शिवलिंग पर आप यानी एक लोटा जल चढ़ाएँ और बेलपत्र चढ़ाएँ, भाँग धतूरा चढ़ाएँ। अगर आपके जीवन में नौकरी नहीं मिल पा रही, व्यापार में कमी हो रही है, फिर किसी प्रकार कोई टेंशन है, पारिवारिक टेंशन, संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो आप उन्हें बेलपत्र धतूरा ज़रूर चढ़ाएँ, साथ ही भाँग चढ़ाएँ। और आप चाहें तो उन्हें सफ़ेद पुष्प चढ़ाएँ। सफ़ेद पुष्प से भोलेनाथ अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं, इसलिए शिवलिंग पर सफ़ेद पुष्प चढ़ाएँ। आग का फूल चढ़ाएँ, यानी कि मदार का पुष्प चढ़ाएँ और उन्हें भाँग ज़रूर चढ़ाएँ। साथ ही अगर कुछ भी नहीं है तो एक लोटा जल ही आप शिवलिंग पर चढ़ा दें तो भोलेनाथ अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। कष्टों से आपको यानी कि मुक्ति मिलती है, अनेक जन्मों के लाभ मिलते हैं। जो कुछ भी समस्याएँ हैं, जो कुछ भी परेशानियाँ हैं वो दूर होती है। तो धन लाभ भी मिलते हैं, साथ ही साथ कई प्रकार की परेशानियाँ थी वो भी दूर होती हैं और जीवन में आपको बड़ा लाभ मिलता है। तो इसलिए शिवलिंग पर आप भाँग धतूरा सोमवार के दिन चढ़ाएं, थोड़े से कच्चे चावल चढ़ा दें और उन्हें बेलपत्र चढ़ा दें, साबुत बेलपत्र, धतूरा, भाँग यानी कि जो भी उनकी प्रिय वस्तु है, दूध जरूर अर्पित करें। दूध सोमवार के दिन उन्हें शिवलिंग पर चढ़ाने से सभी प्रकार के कष्ट दूर होते हैं। तो कार्तिक का महीना चल रहा है, आप शिवलिंग पर जरूर ये वस्तुएं चढ़ाएं, इससे विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय शिव शंकर।